नमस्कार प्रिय दर्शकों, जैसा कि आपने थंबनेल में देखा, जहां मैंने लिखा है कि 15 नवंबर 2024 से Meen राशि वाले जातकों के जीवन में निर्मित होने जा रही है बहुत बड़ी राहत, और इस राहत को अंजाम देंगे आपकी कुंडली के एकादश भाव और द्वादश भाव के स्वामी शनि महाराज। पिछले लंबे समय से शनि देव उल्टी चाल चल रहे हैं। 15 नवंबर से ये सीधी चाल चलना प्रारंभ करेंगे। अब तक आपको जो एकादश और द्वादश भाव दोनों के नकारात्मक फल दे रहे थे, वहां से आपके एकादश भाव के नकारात्मक फल समाप्त हो रहे हैं और सीधी चाल चलते हुए शनि महाराज अपनी मूल त्रिकोण राशि का ही फल आपको देने वाले हैं। शनि देव आपके लग्न के आधार पर कुंडली के नॉन फेवरेबल ग्रह होते हैं। इस स्थिति में ये आपके जीवन में कोई बड़ा जादू तो नहीं करने वाले हैं, किंतु इस बात को समझिए कि जब आपके दो दो घर, जो आपका आय भाव है, आपकी डिजायर्स का भाव है, आपके हॉस्पिटलाइज खर्चे फिजूल के स्थानों का भाव है, उन दो स्थानों से शनि महाराज पिछले समय में लगातार आपको नकारात्मक रिजल्ट निकाल कर देते रहे, उससे आप मुक्त होने जा रहे हो। कोई आपके पैर पकड़कर खड़ा था, ऐसी अनुभूति आपने पिछले लंबे समय से की है, किंतु 15 नवंबर के बाद मैं लिखकर दे सकता हूं, Meen राशि वाले ये अनुभूति करेंगे जैसे आपके पैरों की जो जकड़न थी वो समाप्त हो गई है और अब आप आगे बढ़ने के लिए तत्पर हो चुके हैं, तैयार हो चुके हैं एक नई उड़ान भरने के लिए। अपने पूर्व के कई कार्यक्रमों में मैं बता चुका हूं कि द्वादशेश हो, षष्ठेश हो या अष्टमेश हो, जब शुद्ध स्थिति में अपने घर का रिजल्ट देते हैं तो वो कभी भी इस स्थिति को खराब नहीं करते हैं। अपने घर को चाहे कैसा भी व्यक्ति हो, चाहे ग्रह हो, अपने घर को कोई खराब नहीं करता। और जब ये एकादश भाव का फल देंगे तो पहली अवस्था में आपने पिछले लंबे समय में देखा है, जितनी अर्निंग आप डिजर्व करते हो वो नहीं बन पा रही है, डिजायर्स पूर्ण होने में बड़े विलंबकारी स्थितियां देखने को मिल रही है, फिजूल के खर्चे लगातार आपके साथ बने हुए हैं, क्योंकि आपके ऊपर शनि की साढ़े साती के प्रभाव में तीन तरफ से नकारात्मक फल दे रहे थे शनि महाराज। 15 नवंबर से दो प्रकार के नकारात्मक फल आपके लिए समाप्त हो जाएंगे। तो आप खुद सोचिए कि तीन लोग आपको पकड़कर खड़े थे, जकड़न बनाकर खड़े थे, उसमें दो स्थितियां आपसे मुक्त होने जा रही है। और अच्छी अवस्था यह है कि बाकी ग्रह आपको आगे बढ़ाने की तैयारी भी कर रहे हैं। उस स्थिति के चलते फिजूल के खर्चे, नकारात्मक दृष्टिकोण में हॉस्पिटलाइज खर्चे, धन के जो फ्लो बनने चाहिए उस स्थितियों में कमजोरी, भाग्य के साथ की स्थिति लगातार जब से शनि की साढ़े साती प्रारंभ हुई है, Meen राशि वाले जातकों ने अनुभूति की है जैसे भाग्य का साथ आपको मिल ही नहीं पा रहा। अब 15 नवंबर से जब शनि महाराज सिर्फ सिंगल स्थिति में अर्थात कुंभ राशि का फल देंगे तो ये इनकी मूल त्रिकोण राशि है और मूल त्रिकोण राशि के फल के अंदर ये आपके हॉस्पिटलाइज खर्चों को समाप्त करेंगे, आपके लिए जो आपके फिजूल के खर्चे हो रहे थे, दरवाजे से पैसा आ रहा था, खिड़की से कहां चला जा रहा था पता ही नहीं लग रहा था, अब आप देखिएगा चीजें आपके लिए अनुकूलता के स्वरूप में बनकर आएगी। यदि आप विदेश में सेटल होना चाह रहे हैं, विदेश में पीआर की स्थिति पर प्लानिंग कर रहे हैं, तो उसमें भी आपको सफलता का योग प्राप्त होगा। यहां पर शनि आपको शुभत्व फल नहीं दे रहे हैं, फिर से बता रहा हूं, किंतु जो अवरोधक स्थितियां डाल रहे थे वो आपकी समाप्त होने जा रही है। नकारात्मक दृष्टिकोण में उल्टे फल के चलते धन का जो फ्लो आपके जीवन में समाप्त हुआ था, अब ये जब अपनी मूल त्रिकोण राशि में आएंगे तो वहां का नकारात्मक दृष्टिकोण भी समाप्त करेंगे, तो धन के फ्लो की स्थिति भी बनेगी। Meen rashi वाले जातकों को बड़ा ज्ञानवान और सूझवान व्यक्ति की संख्या में बताया जाता है। ये व्यक्ति हार्ड वर्क नहीं, माइंड वर्क कर कर अपने जीवन में सक्सेस प्राप्त करते हैं। किंतु पिछले समय में आपने देखा, मेहनत के अनुसार आपकी वाणी, बुद्धिमत्ता, चातुर्यमता के अनुसार जो लंबे समय से आप अपने जीवन में सक्सेस प्राप्त कर रहे थे, किंतु साढ़े साती चलने के पश्चात आपकी वाणी का वर्चस्व भी आपने कमजोर होता हुआ देखा और जितने भी आप डिसीजन ले रहे थे वो भी गलत सिद्ध हो रहे थे, तो उनमें भी आपको बड़ा रिलीफ देखने को मिलेगा। जॉब में आपको प्रमोशन की स्थितियां जो नहीं बन पा रही थी उनमें आपको सफलता का योग बनकर आएगा। कोई कर्ज लोन की स्थिति आपके लिए बनी हुई है, आप नहीं समझ पा रहे हैं कि इससे बाहर निकला जाए तो निकले कैसे, उसके नए रास्ते आपके लिए खुलकर आएंगे। कार्यों में जो रुकावटें देखने को मिल रही थी उससे भी मिलने जा रही है आपको निजात। फिर से बता रहा हूं, शनि सकारात्मक नहीं किंतु जो नकारात्मक गतिविधि बना रहे थे उससे आपको मुक्त करने जा रहे हैं। अब आपको क्या ऐसे उपाय करने चाहिए कि शनि महाराज की ये गतिविधि आपके लिए और श्रेष्ठ कारक स्वरूप में फल दे पाए। पहली अवस्था में आपके ऊपर शनि की साढ़े साती चल रही है, तो इस स्थिति के आधार पर शनि चालीसा का पाठ करना ये तो अति आवश्यक वैसे भी होता है, किंतु इस समय में विशेष रूप से आप शनि की आराधना कीजिए ताकि आपके लिए जितने भी नकारात्मक दृष्टिकोण शनि क्रिएट कर रहे हैं उससे आपको श्रेष्ठ कारक स्वरूप में मुक्ति प्राप्त हो। ओम शन शनैश्चराय नमः का जाप करना, शनि चालीसा का पाठ करना या सुनना, दोनों में से जो भी संभवत स्थिति बनती है इसे जरूर से फॉलो कीजिए। विशेष रूप से ध्यान रखिएगा, ये जाप और पाठ दोनों ही आपको शाम के समय में करने हैं। दान स्वरूप में अगर आप किसी व्यक्ति को शनिवार के दिन तेल में तली हुई वस्तु का दान करते हैं, यह आपके लिए बड़ा श्रेष्ठ कारक स्वरूप को दर्शा कर देगा। इसी के साथ हमें शनि अपनी मूल त्रिकोण राशि में सीधी चाल चलना प्रारंभ कर रहे हैं, तो एक बात का और ध्यान रखिएगा, आप ज्ञान स्वरूपी योग की संख्या में आते हैं, किसी भी व्यक्ति के साथ छल कपट, बेईमानी, धोखाधड़ी, किसी का पैसा हड़पना, इन स्थितियों से बिल्कुल दूर रहिएगा।
जितना ज्यादा इन नकारात्मक दृष्टिकोण से आप दूर रहेंगे उतने सकारात्मक परिणाम शनि के द्वारा आपको प्राप्त होंगे। वहीं दूसरी तरफ असहाय व्यक्तियों की सहायता करना, फोर्थ क्लास एम्प्लॉयज से अच्छा व्यवहार करना, अपने बड़ों का आदर करना, इनसे शनि महाराज बड़े प्रसन्न होते हैं और देते हैं आपको मनचाहा वरदान। बिल्कुल तैयार हो जाइए, 15 नवंबर से जितनी भी जकड़न आपके जीवन में बनी हुई थी इससे आप मुक्त होने जा रहे हैं और एक नई उड़ान की राह और चाह दोनों आपके जीवन में निर्मित होने जा रही है। आशा करता हूं मेरे द्वारा दी गई ये जानकारी आपको पसंद आएगी। कल फिर से एक नई जानकारी लेकर आपके सामने उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए जय शनिदेव।